सो, आज के लेक्चर के अंदर जो हमारा टास्क है वो रिलेटेड टू डे फाइव है। Statistics की कुछ मेन टर्म्स हैं जिन्हें आप देखेंगे और ये जो मेन टर्म्स हैं ये ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती हैं statistics के अंदर। और कौन कौन सी मेन टर्म्स हैं? पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल होता क्या है, ठीक है। और पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल के बाद जब हम आगे मूव करते हैं तो हमें central tendency का पता होना चाहिए। central tendency के बाद जब हम आगे मूव करते हैं we need to know mean क्या होता है, Median क्या होता है, Mode क्या होता है। Then also we need to know कि central tendency के साथ साथ वेरिएबिलिटी क्या होती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपने आज देखनी है और let's see कि किस तरीके से हम इसको देखेंगे। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ and now you can see my screen. अगर आप गौर करें स्क्रीन के ऊपर मेरे पास जो है वो codanics की वेबसाइट है which you can see like this, और codanics की वेबसाइट के ऊपर हम आज सारा काम करेंगे। सो, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट मेरी ये है कि अगर आप ऑनलाइन बैठे हुए हैं तो codanics की वेबसाइट पे जाइए और वहाँ पे अब आपको मैं बताता हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो statistics के ऊपर आप यहाँ पे अगर क्लिक करें तो डे फाइव आपके पास आ जाएगा। डे फाइव पे आप जाएंगे तो आपके पास ये चार चीज़ें आ जाएंगी। central tendency क्या होती है, mean क्या होता है, Median क्या होता है, Mode क्या होता है। इसके अलावा यही नहीं, आपके पास अगर डे फोर पे जाएंगे तो मेजरमेंट बाईस और ये सारी चीज़ें हमने कल की थी, जिसमें से पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल आपने कल देखना था। तो अगर आप पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल पे क्लिक करें तो आपके पास पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल जो है वो ओपन हो जाएगा। सो आपने पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल से स्टार्ट करना है आज, और पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल का जो पूरे का पूरा आर्टिकल है, ये बहुत छोटा सा आर्टिकल है, इतना कोई बड़ा आर्टिकल नहीं है। मैंने फ़ॉन्ट साइज़ भी बढ़ा दिया है क्योंकि काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी पढ़ने के लिए। सो फ़ॉन्ट साइज़ इसका बढ़ चुका है and then you can actually read it very easily, ठीक है। आप यहाँ से इसे रीड करना स्टार्ट करेंगे, आपको पता होना चाहिए पॉपुलेशन क्या है और सैंपल क्या है, ठीक है। ये आपका टास्क था जो मैंने कल भी आपको बताया था। पॉपुलेशन और सैंपल को स्टडी करने के बाद आपने डे फाइव में जाना है, central tendency पे मूव करना है और central tendency पे जाके आपने यहाँ से central tendency पढ़ना है कि central tendency होती क्या है और mean क्या होता है, Median क्या होता है, Mode क्या होता है, इनकी इक्वेशंस कौन कौन सी हैं, एग्जाम्पल्स कौन कौन सी हैं और इसको किस तरीके से रीड आउट किया जाता है, इस एक सिंबल को क्या बोलते हैं, ठीक है। और ग्रीक कैपिटल लेटर ये सिग्मा का है, फिर एक स्मॉल कैपिटल लेटर होता है। There are many other notations as well जो आपने पढ़नी है। तो जैसे आप इसको रीड आउट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा mean median mode होता क्या है और central tendency statistics के अंदर क्यों ज़रूरी है। And then you have to go through the real life examples of central tendency, जहाँ पे मैंने बड़ी डिटेल में बताया कि कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं। Then quirks and perks of central tendency, कौन कौन सी चीज़ें आपने देखनी है और कौन कौन सा फ़ायदा आपको होता है जब आप central tendency को देखते हैं। और इसके बाद आप जो आगे जाके देखेंगे then conclusion on your statistical compass, क्योंकि ये स्टैटिस्टिकल कंपास होता है जिसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि आपके पास किस तरीके से central tendency काम करती है। आप देख रहे होंगे कि central tendency के एंड पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट ब्लॉक का लिंक आ रहा है which is called mean. आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं डायरेक्टली, तो आपके पास आ जाएगा mean.
अब central tendency के अंदर मैंने mean median Mode को बहुत अच्छे से डिफाइन किया है, लेकिन आप सेपरेटली mean को अगर रीड करना चाहें और mean को अच्छे से समझना चाहें जो एवरेज होती है और mean किस तरीके से हम स्टडी करते हैं, रियल लाइफ एग्जांपल्स उसकी कौन-कौन सी हैं, फिर कैलकुलेट कैसे किया जाता है using some kind of equations, ये पहले भी मैंने आपको बताया। लेकिन जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है टाइप्स ऑफ मीन्स, जिसमें अरिथमेटिक मीन्स है, ज्योमेट्रिक mean है, हार्मोनिक mean है, वेटेड mean है। सो साथ पे एंड पे हमारे पास ट्रिम्ड या ट्रंकेटेड mean भी आता है। तो इसकी मैंने एग्जाम्पल के साथ, यूजेज के साथ, इसकी इक्वेशन के साथ आपको सारी एग्जाम्पल्स जो है यहाँ पे बताई हैं। You need to go through these things. And at the end मैंने आपको पाइथन के थ्रू mean फाइंड करने के तरीके भी बताए हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको विजुअल रिप्रेजेंटेशन भी दिखाई है कि किस तरीके से आप जो है वो mean को देख सकते हैं। यहाँ पे मैं ग्राफ ऐड कर दूंगा, I forgot to add, and then it will be fine for you. Median mean हो गया। Then आप जाएंगे अगले आर्टिकल पे which is called median. Median पे क्लिक करके आप Median को पढ़ेंगे कि Median क्या होता है, ठीक है, और Median किस तरीके से आपको हेल्प आउट करता है। तो Median आप पढ़ेंगे, यहाँ से Median पढ़ेंगे तो आपको ये बता-, पता चलेगा कि Median क्यों होता है। और मैंने इसको बोला है कि Median जो है ये mean का कज़न है, ठीक है, और इसे हम ओवर शेडो करते हैं अक्सर औकात, हम इसके कॉन्सेप्ट को नहीं समझते, हम कहते हैं कि ठीक है mean हमें समझ आ गई, that's enough. नहीं, Median भी बहुत ज़रूरी होता है और कहाँ कहाँ पे इसका यूज़ होता है वो मैंने लिखा है, ये आप पढ़ेंगे। And then last but not the least is called mode. तो फिर आप पढ़ेंगे Mode को। Mode क्या होता है, ये असल में रेपिटेटिव, रिपीटेटिव वैल्यूज़ होती हैं जो Mode, अ, जो है वो डिफरेंट किस्म की तरीके से हम यूज़ करते हैं। और यहाँ पे मैंने एग्जांपल्स के साथ आपको समझाया कि Mode क्या होगा और आपने किस तरीके से Mode को समझना है। सो, आपके पास जो डे 5 का डेटा है, central tendency, mean and median and mode, ये चार आर्टिकल, और जो कल का था एक पॉपुलेशन वर्सेस सैंपल, ये पांच आर्टिकल जो हैं आपके पास, आपको समझना ज़रूरी है। इसी के अंदर ABC of statistics day 5 के अंदर दो आर्टिकल मैं और ऐड करूंगा, जैसे आप इसको पढ़ रहे होंगे, because I am also working on this things, और मैं इसको अपलोड कर दूंगा विद इन फ्यू मिनट्स। जैसे आप इसको देखेंगे then you can actually understand कि ये चार की चार चीज़ें होती क्या हैं और इनको क्यों हमने देखना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि आपका आज का काम अभी क्या है और आपने अभी से इसको इकट्ठे बैठ के देखना है, and then we will see कि किस तरीके से आप इस पे काम कर रहे हैं, ठीक है। So now is the task कि आप किस तरीके से इकट्ठे बैठ सकते हैं और इन सारी चीज़ों को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, राइट। उसके लिए आपको, अ, दो तरीके मैं बता देता हूँ। पहला तो डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर आप जाके एक, एक दूसरे के साथ मिल के काम कर सकते हैं डिस्कॉर्ड रूम्स के अंदर। सेकेंडली ये हो सकता है कि आप एक दूसरे को इनविटेशन भेज सकते हैं कि आप मेरे साथ मीटिंग में आ जाएं, जूम की मीटिंग में आ जाएं या फलां जगह पे आ जाएं, तो आप एक दूसरे के साथ मिल के पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैंने किसी के साथ मिल के नहीं पढ़ना, मैंने खुद से पहले रीड आउट करना है फिर किसी के साथ मिल के पढ़ने हैं ये चार articles, then you can do that as well, ठीक है। It's totally up to you.